चलिए दोस्तों आ गया है और एक संडे और वक्त होता है हैस्टाइग आसकरून एपिसोड नम्मर वान जीरो सिक्स का जी हाँ संडे है एनरजी बहुत है लेकिन तब ही है थोड़ी डाउन है में सरदी खासी बहुत जादा हो गई है इसलिए बीच में अगर खास दू या फिर और कुछ रुक जाओ तो बुरा मत मानियेगा वैसे तो और आवाज भी अगर थोड़ी अलग आ रही है इट इस बिकाज ओफ जिया में को सरदी खासी बगएर हो गई है चलिए चालू करते हैं आज बहुत सारे सवाल है अच्छे अच्छे सवाल भी है उनके जवाब भी बहुत अच्छे मैं कोशिश करूँगा देनी की लेकिन उसके पहले अगर पहली बार हमारे चैनल पे आये हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए बैल आइकन मज़े होल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अप्लोड करते है और नाव लेट्स टेक फर्स्ट क्वेस्टिन जो आता है मुन्ना शर्मा जी से वो बुछने का मीडिया टेक हिलियो जी नाइंटी टी लॉंग टाइम में कोई प्रॉब्लम होगा क्या उसमें क्या यूज करने में कोई क्यूंकि रेड्मी नोटेट प्रो लेना लेने का सोच नहीं हो ले लीजिए यह अच्छा है जी नाइंटी टी देखिए अब इस लॉंग टर्म क्योंकि उसके बाद में नहीं चिपसेट आयाती है पुरानी बूल जाते है तो जी नाइंटी टी इस अगुड प्रोसेसर आप एकदम बिलकुल टेंशन ना लेते हुए ले सकते हो लोटेट प्रो राहूल वानखेडे पुछते है दादा अलमोस्ट हाफ जैनुरी इस ओवर बट रियल्मी यू आए का अपडेट आया नहीं है अभी तो रियल्मी एक्स्ट शायद एंड रियल्मी 3 प्रो इन दोनों में आने वाला है उसके बाद में बाकी के फोन पे आएगा तो इडिज वाइस रिलीज तो अगर रियल्मी 3 प्रो है तो जल्दी आजाएगा रियल्मी एक्स्ट है तो जल्दी आजाएगा मेरे हिसाब से उनका जो टाइम लाइन था उसके उपर से मैं बोल रहा हूं दर जोगी पुछने सर्थ हैंक्यू सो मच वर वीडियो पर यूपीडियन एंसर क्वेशन इस आपके हिसाब से डेडिमी नोट नाइट बहुत मज़ा आया मुझे करने में और उधर मैंने ये सवाल पूछा उन्होंने डिरेक्ली जवाब तो नहीं दिया लेकिन हो सकता है कि मीडिया टेक का प्रोसेसर आ जाए सो आया मोफफूल की डाइमेंड सीटी वगेरे में शायद आ सकता है आया एम नोट शूर दो लेकि something exclusive so yes Ronak Meman poochte hai thanks for uh thanks to you I am become a tech guide very good my question Redmi K34G or Realme Note 8 Redmi Note 8 Pro which is the best according to you Arundhara take the question love from Gujarat Rodak जी Redmi Note 8 Pro अच्छा है but I will say K30 is better जी हाँ 730G है versus G90T दोनों भी अच्छे processor है but Redmi K30 में side mounted fingerprint sensor वगेरे है तो देख लीजेगा but Redmi K30 4G will be better in my view slightly better और लेकिन अभी तक launch नहीं हुआ है प्राइस बहुत important है प्राइस क्या है उसके उपर भी बहुत कुछ depend होता है अनी रुद्ध अनी रूध स्पेस देखे लिखा हुआ है अरुद भाई क्या Redmi 15K में wireless charging लाएगा 2020 में 2020 में 2021 में हो सकता है 2020 में ही आ जाए मेरे हिसाब से second half या fourth quarter of 2020 में आ जाएगा मेरे हिसाब से प्रियांशु शर्मा पुछते है सर रियल्मी का fitness band कब तक होगा और उसकी pricing क्या होगी मेरे हिसाब से फेब में लाउंच हो जाएगा अगला जो launch event होगा उसमें रियल्मी बैंड आ जाएगा मेरे हिसाब से सिबा नंदा सिबा नंदा महा पात्रा पुछते हैं रियल्मी 5s वर्स रियल्मी 3 pro अच्छा वेरी इंप्रेस्टिंग क्या इंपोर्टेंट है आपको गेमिंग वगेरे करना चाहते हो या फिर सभी हिसाब से मैं कहूंगा रियल्मी 3 pro ही अच्छा है इस रियल्य गुड़ दैंट प्रोसेसर अगरे आपको 10,000 के नीचे मिल रहा है क्या बुरा है मुझे वन हैंड यूज करने के लिए मिद्रेंज फोन जाहिए क्या मी A3 ठीक रहे हैं रेड्मी नोटेट रेड्मी नोटेट अगर देखा इंपक्त हमारा बेस्ट माटफोन अडर 10,000 का वीडियो देखिये दोस्तों और रेडमी नोट हमारी लिस्ट में नमबर वन पर आता है अडर 10,000 वाला तो यू आपके हर एपिसोड को देखता हूं हमेशा लाइक करता हूं थैंक्यू थैंक्यू लेकिन कमेंड का जवाब क्यों नहीं देते हैं कितन कमेंड करेंड करोंगा तो लेकिन जो इंपोर्टन होते हैं सही में या फिर आसकरून उसी के लिए कि आपके जो सवाल है उनके जवाब देने के लिए देखिये आपका सवाल ले लिया ओनर 9x14 जैन को लाउंच हो रहा है येस शैक अमान पूछते हैं असुस आरो जी 3 2.3, will it launch in 2020, will it have 240hz display मुझे नहीं लगता जरूरत है और नहीं होगा क्योंकि 120hz is more than enough for a smartphone, जरूरत ही नहीं है, will it come up with foldable feature, I do not think so, I really don't think so, it will be foldable, it's a gaming phone, why do you need foldable there, Pintu Singh पुछे, if there will be no 5G network this year or next according to you, then is it okay to buy 5G phones, in 2020 or wait, रूप जाहिए मेरे हिसाब से, 2021 भी second half के बाद में शायद आएगा, तो अगर 2020 में आप लेने वाले हो तो एक तेर साल आप यूस करने वाले हो फोन तब तक 5G नहीं होगा, और उसके बाद में तो नहीं लीजे, तो 5G जब आपको पता चलेगा, कि यार ये तीन महीन महीने में लांच हो रहा है, तब ही आप सोच सकते हो, लेने के लिए छींक आने वाली थी रूप गई, इसे देर, इसे देर, इसे देर, बहुत ही जल्दी लांच हो जाएगा, So, Feb 30, Feb में लॉच हो जाएगा, K30, Oh God, is Poco F2 coming? ये भी सवाल मैंने पूछा हुआ है, Manu Kumar Jain जी से, and that interview is coming, to watch it, अपने दोस्तों के भी जरूर बताये, बहुत मजा किया है, उनके ओफिस बे गए है, पुरा ओफिस घूमे है, मी होम पे गए है, उधर भी बहुत सारी of fun, by the way, मायूर ठोके पूछते है, दादा, न्यू फिलिपकार्ट मार्क्यू के अंडर लैप्तॉप बदल तुझे कायम हता है, माजे मत, वो पुछते है कि फिलिपकार्ट का जो नया मार्क्यू के अंडर लैप्तॉप आया हूँ है, क्या नाम है उसका, फैलकन एर, ऐसे अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, अंडर 40,000 है, आइफाइ एच जनरेशन है, 8GB RAM है, 256GB SSD है, एंड लाइट वेट वन पॉइंट टूश केजी है, पांच गंटे की बैटरी देता है, तो आइम थिंकिंग ओ बाइट रिविव इट फो यू, देखते हैं, एफिर्ट, आइम नट अट वनली यूर फैन बट यूर बीयर्ट वैंट शुक्रिया, थैंक्यू सो मच यार, बहुत सारी लोग मुझे कभी कए तेह निकाल दो, निकाल दो, मुझे नहीं निकालनी है, थैंक्यू, चोब एक पैन मिल गया मुझे, यस, कल पतरू पूछते ह है realme c3 launch date और दो तिन जगह पे वो लिस्ट भी हो गया है c3s के नाम से जो websites वगेर होते हैं so listing websites certification websites उसके उपर जल्दी ही हो जाएगा again I think Feb should be the date when it will launch probably Jan but I think Feb is the realistic one क्योंकि अभी अभी 5i launch हुआ है तो देखते हैं गौरव पाटिल पुझते हैं क्या Alibaba से shopping करना सेफ है देखिए जब आप किसी भी Chinese website से करते हो तो shopping करना सेफ है problem यह है कि उधर से चाइना से इंडिया में आपके घर सब तक आने के लिए उसे बहुत सारे चीजों से गुजरना पड़ता है इंपोर्ट इंस्पेक्शन कूरियर अलग अलग कूरियर होते हैं तो बहुत बार ऐसे होता है कि इसे नहीं है कि Aliexpress अवे अलिबाबा ने शिप किया नहीं है उन्हों ने शिप कर दिया है लेकिन इस गौट लॉस्ट इन दर ट्रांसलेशन नहीं ट्रांसलेशन दिया ट्रांसलेशन में लूज हो गया हो ऐसे हो सकता है अगर आप लगियो 30% नहीं आएगा तो चोटी-चोटी चीजे बाई कीजे ज्यादा बड़ी महंगी चीजे मत बाई कीजे इच्छित पूछते हैं करेंगे साजित यस लेट्स दू बट अगला 10-15 दिन बहुत बीजी होने वाला है तो उसके बाद में कोशिश जरूर करते हैं करने की डेफिनेटली गुड आइडिया पुल्कित अगरवाल पुछते हैं सर वाट यो फेवरेट सीरीज और मूवीज ओ फेवरेट सीरीज पुल्कित घ्रिडव उसके बाद में ब्लक मिररर इल लॉव ड़क शरीज ऑसकता है। तो मैं देखता हूँ विज रहा हूँ मैं रहा हूँ पार नहीं कोशो मुवीज पार में इसके लगता है कि अच्छा हो नहीं है तो ऐसा कोई नहीं है बट अगर हिंजी में कहूं तो अमीर खान के कुछ मुवीज अच्छे लगे मुझे अच्छे लगे मुझे अच्छे लगे मुझे And final question is me you are 12 कब आई की? By the way lots of love to track and tech team ishwanit singh Me 12 will be coming at least 6 months 6-8 महिने तो लगेंगे अभी तो teaser पहला कैसे उसका logo अगरे होगा वह आया बार तो अभी development चालू हुई है To me I think about third quarter of 2020 में हमें पहला beta alpha version अगरे देखने को मिल जाएगा उसके पहले तो नहीं आएगा और आपके phones में तो शायद it'll be अगला साल उजड जाए I don't know चलिए दोस्तों आज का hashtag askarun episode number 106 खतम होता है इधर ही And आपको भी सवाल पूछने है तो hashtag askarun डालिए And आपका सवाल डालिए जरा अच्छे unique सवाल पूछिए हम जरूर लेंगे आपके नाम के साथ और उसके जवाब भी मैं जरूर दूँगा I hope you have a great Sunday and मजा कीजिए weekend है फिर से कल से grind चालू Monday से जिया चले हो सो इस वीडियो में हिता है अगले वीडियो तक keep tracking